तो आज आज हम पढ़ने वाले हैं layer composition. तो आज देखिए, पिछले tutorial में हमने पढ़ा था आर्ट बोर्ड और अब हम इस tutorial में पढ़ेंगे layer composition. लेकिन अब आप ये सोच रहे होंगे कि सर ने फाइल मेन्यू स्टार्ट कराया था और अब ये आर्ट बोर्ड कहाँ पढ़ाने लगे, फिर layer composition पढ़ाने लगे, ये क्या चक्कर है? फाइल मेन्यू तो पूरा करा देते। तो आज देखिए, फाइल मेन्यू जब मैं आपको पढ़ा रहा था तो मैंने यहाँ पर रिवर्ट तक ये कंप्लीट कराया था, लेकिन रिवर्ट के बाद जब मैंने सोचा कि अब एक्सपोर्ट का हम बनाते हैं tutorial, तो एक्सपोर्ट में जाने के बाद देखो यहाँ पर नीचे की तरफ था artboard to file, artboard to PDF. अगर मैं ये पढ़ाता आपको artboard to file, artboard to PDF, और अगर आपको आर्ट बोर्ड नहीं आता तो फिर ये आपके समझ में नहीं आता, तो इसलिए मैंने आर्ट बोर्ड को कवर कराया पिछले tutorial में। अब उसके बाद नीचे ही है देखिए layer comp to file, layer comps to PDF. लेकिन ये layer composition क्या है, अगर ये आपको पता नहीं होता तो ये भी समझ में नहीं आता। तो इसलिए मैंने आपको ये पहले आर्ट बोर्ड कंप्लीट कराया और आज मैं layer composition कंप्लीट करा रहा हूं, और उसके बाद मैं ये पूरा एक्सपोर्ट के ऊपर tutorial बनाऊंगा, फिर आपको ये पूरी अच्छी तरह से समझ आ जाएगा। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं layer composition. Welcome back. तो गाइस layer composition को समझने के लिए आप थोड़ी देर के लिए ये समझ लीजिए कि मैं तो डिज़ाइनर हूं और आप मेरे क्लाइंट हैं। आपने मुझे अपने रेस्टोरेंट का कोई पोस्टर बनाने के लिए दिया और वो पोस्टर मैंने तैयार किया, लेकिन मैंने एक पोस्टर तैयार नहीं किया, मैंने उसके तीन डिज़ाइन तैयार किए और तीनों डिज़ाइन को मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने तीन फाइलें खोल के रखी हैं। एक पहली फाइल देखिए ये है ए वन नाम से, यहाँ पर ये रेस्टोरेंट का एक पोस्टर है जो मैंने आपको दिखाया कि देखो एक तो मैंने ये बनाया है, दूसरी मैंने ये फाइल बनाई है ए टू, अब मैंने ये आपको दिखाया, तो आपको अब ये पसंद है या नहीं ये तो आप जाने। फिर मैंने आपको तीसरा दिखाया ये वाला। तीनों मैंने फाइलें अलग-अलग करके रखी हुई हैं, अब आपको जौन सा पसंद आ जाए वही फाइनल हो जाएगा। लेकिन ये जो है ये मैंने बनाए नहीं है, इसमें मैंने कुछ मॉडिफिकेशन किए हैं, कुछ चेंजेस किए हैं। ये जो फोटोज़ हैं और बैकग्राउंड है ये मैंने इंटरनेट से उठाए हैं, बाकी का कुछ टेक्स्ट में चेंजेस करके कुछ कलर करेक्शन करके मैंने ये तैयार किया हुआ है। तो ये तीन डिज़ाइन है, देखिए वन, टू और थ्री। देखिए पसंद आना ना आना तो एक अलग बात है, लेकिन ये जो दिखाने का तरीका है यही layer composition का एक तरीका है। मतलब ये मैं अलग-अलग फाइलों में दिखा रहा हूँ। देखिए ये पहली फाइल है, दूसरी फाइल है, तीसरी फाइल है, लेकिन इसको मैं दूसरे तरीके से दिखा सकता हूँ। अब दूसरा तरीका क्या हो सकता है, देखिए ये मैंने एक यहाँ पर फाइल बना के रखी हुई है। अब यहाँ इस फाइल में मैंने ये अलग-अलग यहाँ पर ग्रुप्स बना के रखे हुए हैं। पहला डिज़ाइन वन का ग्रुप्स है, फिर मैं इसको बंद करता हूँ, दूसरे खोलता हूँ, देखो ये डिज़ाइन टू का ग्रुप्स हो गया। फिर मैं इसको बंद करता हूँ, तीसरे खोलता हूँ, देखो ये तीसरा डिज़ाइन थ्री, यानी कि तीसरे डिज़ाइन का ग्रुप हो गया। तो देखिए वो जो मैं अलग-अलग फाइलें रख रहा था उससे अच्छा तरीका तो ये हो गया, मैंने एक ही फाइल में तीनों डिज़ाइन रख लिए। लेकिन अब इससे भी एक अच्छा तरीका हो सकता है। देखिए इसमें क्या है, इसमें मैंने देखो अलग-अलग, देखिए आप ये डिज़ाइन थ्री है, इसमें देखो डिज़ाइन थ्री को जैसे मैंने एक्सपेंड किया तो देखिए इसमें बहुत सारे ग्रुप्स, बहुत सारी layers हैं, और इसमें मैंने ये पूरे का पूरा ग्रुप के अंदर रख दिया है डी थ्री में। ऐसी देखो डी टू है, इसके अंदर भी बहुत सारे ऐसे ग्रुप्स और layers हैं, ऐसी डी थ्री है, लेकिन ये सब अलग-अलग कॉपी करके रखा है मैंने, सब चीज़ें डुप्लीकेटेड हैं, मतलब दोबारा दोबारा कॉपी करके रखी हैं। लेकिन layer composition क्या करता है, layer composition उन्हीं layers को मैनिपुलेट करके अलग अलग डिज़ाइन को सेव कर लेता है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए ये मैंने चौथी फाइल रखी हुई है। ये देखिए यहाँ पर सब layers हैं, देखो ये अलग अलग layers ऐसी है, सारी layers ग्रुप ऐसी है। अब देखो ये डिज़ाइन दिख रहा है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ से विंडो में चल के layer comp खोलता हूँ। यहाँ पर चलते हैं, layer comp खोल लेते हैं। ये layer comp हो गया। अब देखो डी वन मैंने layer comp डी वन बनाया हुआ है। मैं डी टू खोलता हूँ, जैसे डी टू पे जाता हूँ तो देखो ये डिज़ाइन चेंज हो गया, layers वैसे ही हैं। तो देखो layers का क्या हुआ है, यहाँ पर आपको पता चलेगा layers की विजिबिलिटी चेंज हुई है, कोई layer हाइड हुई है, कोई layer विजिबल हुई है। दूसरा layer की पोजीशन चेंज हो सकती है, layer कहीं से कहीं भी मूव कराई जा सकती है, उसको सेव कर सकते हैं। तीसरा layer का स्टाइल चेंज हो सकता है, ठीक है, स्टाइल में कलर करेक्शन, ड्रॉप शेडो, ये सब चीज़ें चेंज हो सकती हैं। ऐसी देखो तीसरा डिज़ाइन, जैसे हम तीसरा डिज़ाइन क्लिक करेंगे देखो तीसरा डिज़ाइन आ गया। तो देखो यहाँ पर मैंने अलग अलग layer composition को सेव करके रखा हुआ है। देखिए design two, design one, design three, देखो ये अलग अलग layer composition को सेव करके रखा हुआ है। अब देखो layer वही है, सिर्फ layer मैनिपुलेट हो रही है, कहीं हाइड हो रही है layer, कहीं शो हो रही है, कहीं layer स्टाइल चेंज हो रहा है, कहीं उसकी पोजीशन चेंज हो रही है, इस तरह की चीज़ें। तो चलिए मैं इसकी layer composition बना के दिखाता हूँ, ये मैंने layer composition कैसे बनाई है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज मैं इन सब layer composition को डिलीट कर देता हूँ, इसलिए इस layer कॉम्पोजिशन को लेता हूँ, इसको डिलीट कर देता हूँ, येस, और इसको भी डिलीट कर देता हूँ। मैं सारी layer composition को डिलीट कर देता हूँ। देखिए इसको भी डिलीट कर देते हैं ऐसे, और देखिए सब layer composition डिलीट हो गई, ठीक है। अब मेरे पास ये layers हैं और layer composition नहीं है, ठीक है। अब क्या करते हैं, देखिए इसको मैं यहाँ पे क्लोज करता हूँ और जो पहले वाले अलग अलग फाइलें मैंने रखी हुई थी उनको भी क्लोज कर दे रहा हूँ, एक ही फाइल रहने देते हैं। देखो इसको भी क्लोज कर दे रहा हूँ। इन सब फाइलों को क्लोज करके मेरे पास एक ही फाइल मैंने इसको देखो यहाँ पर रखी हुई है, ये एक ही फाइल है। तो अब हम बात करते हैं layer composition कैसे बनाएं। तो उसके लिए हम चलते हैं विंडो में और यहाँ पर मिलता है देखिए layer comps. Layer comps को खोल लीजिए, ये layers comps देखो यहाँ पर खुल गया। तो देखिए ये जो पहला डिज़ाइन खुला हुआ है इसी को मैं न्यू layer composition बनाना चाहता हूँ, मतलब एक कॉम्पोजिशन इसी को बनाना चाहता हूँ। तो उसके लिए क्या करेंगे, देखो न्यू कॉम्पोजिशन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखो यहाँ पर कॉम्पोजिशन का नेम कहेगा, तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ डी वन, यानी डिज़ाइन वन मैंने कर दिया। और देखो डिज़ाइन वन जैसी करेंगे तो अप्लाई टू layer, layers के ऊपर क्या क्या चीज़ें अप्लाई हो सकती हैं यहाँ पर, वो देखिए एक तो विजिबिलिटी है, विजिबिलिटी मतलब जो हम आईज को खोलते हैं बंद करते हैं, यहाँ पर देखो इसको, उसे हम कहते हैं विजिबिलिटी। पोजीशन, layer की पोजीशन चेंज करना, अपीयरेंस मतलब layer स्टाइल और स्मार्ट ऑब्जेक्ट, इन चारों चीज़ों के ऊपर ही हम चेंजेस कर सकते हैं, वही चीज़ें हमारी layer composition में स्टोर होंगी। हम ओके करते हैं। चलिए ये हमारा एक डिज़ाइन हमने layer composition में स्टोर कर लिया। तो अब हम क्या करते हैं, देखिए डिज़ाइन चेंज करते हैं और layer composition बनाते हैं। तो डिज़ाइन चेंज करने के लिए देखिए यहाँ पर layers हैं बहुत सारी, इन layers में ही हम चेंजेस करेंगे। तो देखिए layers में चेंजेस करने के लिए सबसे पहले देखो बैकग्राउंड, हम बैकग्राउंड चेंज करते हैं। बैकग्राउंड में चलते हैं यहाँ पर और देखो बैकग्राउंड जो है डिफरेंट डिफरेंट बैकग्राउंड हमने यहाँ पर रखी हुई है। तो उसके लिए देखिए ये वाली बैकग्राउंड हमने हाइड कर दी।
और इसके अलावा देखो ये पीली वाली बैकग्राउंड भी हमने यहाँ पर हाइड कर दी। अब ये दोनों बैकग्राउंड हाइड करने के बाद हम बैकग्राउंड का कलर चेंज करना चाहते हैं, तो हमने क्या करा, ये जो बैकग्राउंड है इसी के ऊपर हम layer स्टाइल अप्लाई करते हैं। डबल क्लिक करते हैं और देखो layer स्टाइल अप्लाई करते हैं। अब यहाँ पर कलर ओवरले में जाते हैं और यहाँ से कलर लेते हैं। अब मैं कलर यहाँ पर ग्रीन ले लेता हूँ। मैं ऐसे ही देखो ग्रीन मैंने डार्क ग्रीन ले लिया और डार्क ग्रीन लेने के बाद यहाँ पर ओके करा, देखो ये हो गया। अब ये मेरे पास डार्क ग्रीन कलर हो गया। इसके बाद देखो यहाँ पर ये मेरे पास बैकग्राउंड है इमेज, तो ये मैंने खोल दी, तो देखो ये बैकग्राउंड ऑन हो गई। और देखिए बीजी को बंद करते हैं और बीजी को बंद करने के बाद देखिए यहाँ पर चलते हैं इमेजेज में, इमेजेज को ऑन कर लेते हैं। और इमेजेज में ऑन करने के बाद इमेजेज में आप देखेंगे छोटी इमेज कौन सी है, इसको हम बंद करते हैं और यहाँ पर चलते हैं। देखो ये छोटी इमेज है थोड़ी सी, तो देखो ये वाली इमेज हमने ऑन कर दी, ठीक है। उस वाली layer को बंद कर दिया और इस वाली layer को हमने ऑन कर दिया। ये भी हम कॉम्पोजिशन में रिकॉर्ड कर सकते हैं। चलिए इसको भी हम बंद कर रहे हैं यहाँ से इमेज को। और इसके बाद देखिए जो लीव्स दिख रही है, लीव्स, इनको भी बंद कर देते हैं हम। यहाँ पर लीव्स को मैंने बंद कर दिया, ये लीव्स बंद हो गई क्योंकि मैंने यहाँ पर सब ना ग्रुप्स बना के रखे हुए हैं, इसलिए मैंने लीव्स को बंद कर दिया। इसके बाद देखिए ऑर्डर टैक्स है, ऑर्डर टैक्स को मैंने ऑन कर लिया यहाँ पर। और ये जो टैक्स है, ये वाला टैक्स और लोगो, इन दोनों को ही मैंने कलर चेंज कर दिया इन दोनों का। देखो यहाँ पर चलते हैं और देखो टैक्स का कलर चेंज कर देते हैं। यहाँ पर इस टैक्स में गए और डबल क्लिक करके देखो यहाँ पर हम कलर ओवरले पे गए और यहाँ पर हमने कलर कर दिया वाइट, हमने ये वाइट कलर कर दिया और इसको ओके कर दिया। देखो ये वाइट कलर हो गया। इसके बाद लोगो में चलते हैं, लोगो, और लोगो में जाने के बाद लोगो का टैक्स, देखो ये लोगो टैक्स है, इस लोगो के टैक्स को भी आप कलर हमने यहाँ पर वाइट कर दिया। देखिए इस पर डबल क्लिक किया और देखो layer स्टाइल ओपन होने के बाद यहाँ से भी कलर ओवरले और यहाँ से भी हमने ये तो वाइट है ही, ओके वाइट है तो हमने वाइट कर दिया, दोनों चीज़ें वाइट हो गई। अब देखो ये जो लोगो है, लोगो का कलर हम अलग अलग थोड़ा सा डिफरेंट डिफरेंट चेंज करते हैं। देखिए हम यहाँ चलते हैं और देखो इसका कलर ये जो है ये वाली, इसका कलर चेंज करते हैं, इसका कलर चेंज करते हैं। तो चलिए हम कैसे करते हैं चेंज। देखिए हमने डबल क्लिक किया यहाँ पर, हमने यहाँ पर आए, देखो इसमें कलर ओवरले में, और देखो कलर ओवरले, और कलर ओवरले में जाने के बाद देखो इस पर क्लिक किया और ये वाला कलर ले लिया। देखो ये हमने ये कलर ले लिया और ओके कर दिया, ठीक है। ये कलर लेने के बाद हम इसे ओके करते हैं और देखो अब की बार देखो ये है, ये इसको हम वाइट कर देते हैं। इस पर डबल क्लिक किया, कलर ओवरले, और देखो यहाँ से हमने इसको वाइट कर दिया और इसको हमने ओके कर दिया। और इसके बाद देखिए यहाँ पर आए, इसको डबल क्लिक किया और देखो कलर ओवरले, इस पर हमने क्लिक किया और इसके बाद हमने देखो यहाँ से पिक कर लिया कलर और ओके कर दिया और देखो ये हमने ओके कर दिया। देखो इस तरह से हमारे पास ये डिज़ाइन हो गया। और देखो इसको हम यहाँ पर बंद कर रहे हैं शेप्स और लोगो शेप्स, ये हमने लोगो का टेक्स्ट भी चेंज कर दिया, शेप्स भी चेंज कर दी। अब देखो लोगो को और टेक्स्ट को थोड़ा सा हम इधर की तरफ मूव कर रहे हैं, ये टेक्स्ट हो गया और देखो ये लोगो हो गया, दोनों को सेलेक्ट कर लेते हैं और थोड़ा सा इधर की तरफ हम मूव कर रहे हैं। शिफ्ट दबाकर मैंने थोड़ा सा इधर की तरफ इसे मूव कर दिया, देखो ऐसे ये हमने मूव कर दिया। अब देखिए दूसरा डिजाइन हमारे पास तैयार हो गया। अब जैसे ही दूसरा डिजाइन हमारे पास तैयार हुआ, इसका हम layer composition बना लेते हैं। देखिए यहाँ पर चलते हैं न्यू layer composition. अब इसकी बार हम करते हैं डी टू, डिजाइन टू, और हम सेव करते हैं। तो देखो ये डिजाइन दूसरा हो गया। अब देखो पहले वाले डिजाइन पे जाकर भी देख सकते हैं, पहले वाला डिजाइन ये हो गया और दूसरा वाला डिजाइन देखिए ये हो गया।
बात समझे? अब देखिए मैं फटाफट तीसरा डिजाइन भी बना लेता हूँ। तो देखिए तीसरा डिजाइन कैसे बनाएंगे। अब यहाँ पर वही सब चीज़ें हम चेंज करेंगे। सबसे पहले हम बैकग्राउंड में चलते हैं और बैकग्राउंड में जाने के बाद यहाँ पर इसको भी हम बंद कर रहे हैं और अब की बार हम इसको खोल लेते हैं, देखो ये वाले को, ठीक है। और अब बैकग्राउंड में कलर चेंज करते हैं, ओवरले पे चलते हैं और ओवरले पे जाने के बाद बैकग्राउंड का कलर हमने कर दिया, देखो अभी ये कलर कर दिया, ओके किया, देखो ये कलर हो गया। और इसके बाद देखो यहाँ पर ये बैकग्राउंड को हमने बंद कर दिया और इमेजेस में चलते हैं। इमेजेस में, अब इमेजेस में जाने के बाद देखो इस इमेजेस को तो बंद कर दिया और ये ऊपर वाली इमेज, एक तो ये इमेज और एक ये इमेज, हमने दो इमेज ये हमने खोल ली देखो यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद देखो हम लीव्स तो हमारी बंद है ही और आउटर टेक्स्ट भी हम रहने दें और देखो टेक्स्ट वगैरह ये सब ऐसे ही रहने दें। इसके बाद देखो ग्राफिक्स जो है, ग्राफिक्स ऑन कर लेते हैं। देखो ये ग्राफिक्स, साइड वाले ग्राफिक्स ये हमने ऑन कर लिए। और इसके बाद आप देखें ये सोशल आइकन है, सोशल आइकन को भी हम थोड़ा सा चेंज करते हैं। अब हम क्या करते हैं, कलर ओवरले पर इसका, इसका कलर चेंज करते हैं। हमने कलर ओवरले पर गए और हमने इसका कलर वाइट कर दिया, देखो ऐसे वाइट कर दिया। और वाइट करने के बाद में अब जो टेक्स्ट है, टेक्स्ट को बंद करते हैं। देखो टेक्स्ट हमने, मुझे नहीं चाहिए ऐसे, यहाँ से टेक्स्ट मैंने हटा दिया। इनको हम मूव कराते हैं इस तरफ, इधर की तरफ, देखो ऐसे ही हम दूसरा, देखो ये फेसबुक का है, इसको मूव करा लेते हैं। ऐसे देखो तीसरा ये हमारा इंस्टाग्राम, इसको भी हम मूव करा लेते हैं। देखो ऐसे, देखो ये हमारे पास इस तरह से तीनों हमने सोशल आइकन इधर रख दिए, ठीक है। अब देखो ये डिज़ाइन हमारा तीसरा तैयार हो गया। अब अब क्या करते हैं, हम न्यू कॉम्प बना लेते हैं। यहाँ से न्यू कॉम्प हमने बनाया, अब यहाँ पर डी थ्री बना दीजिए, डी थ्री ओके कर दीजिए। अब देखो तीसरा डिजाइन तैयार हो गया। देखो डिजाइन टू ये हो गया, डिजाइन वन और देखो डिजाइन थ्री। अब इस तरह से layer comps को हम दिखा सकते हैं। अब layer comps ये तो हमने कर दी, अब इस layer comps को हम एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। वो मैं अगले tutorial में कराऊंगा जब मैं एक्सपोर्ट वाला कराऊंगा। तो गाइस देखिए ये जो डिज़ाइन आपने देखे, ये डिज़ाइन मैंने बनाए नहीं है, ये डिज़ाइन मैंने आपको मैनिपुलेट करके दिखाया, मतलब layer को मैनिपुलेटिंग करके दिखाया, layer को कहीं हाइड करना, शो करना, layer की पोजीशन चेंज करना या layer के ऊपर स्टाइलिंग चेंज करना, ये सब करके मैं इसमें डिज़ाइनिंग को चेंज करके दिखाया। डिज़ाइन तो बने बनाए थे, लेकिन डिज़ाइन को मैंने चेंज करके दिखाया जिससे कि आप layer comps को समझ सकें। तो अभी मैंने ये डिज़ाइन बनाए नहीं है, कभी आप सोचें कि सर ने डिज़ाइन बनाए तो है नहीं और ऐसी बस तिगड़मबाजी करके दिखा दिए, तो मैं आपको ये सिर्फ layer comps समझाना चाह रहा था, इसलिए मैंने ये सब किया है। डिज़ाइन बनाने वाली बात जब आएगी, आगे आने वाले ट्यूटोरियल्स में जब डिज़ाइन बनाने वाली बात आएगी तो डिज़ाइन भी मैं आपको बनाकर दिखाऊंगा। तो यहाँ पर मैं आपको layer comps समझाना चाह रहा था, जो कि मैंने आपको समझाने की पूरी अच्छी तरह से कोशिश की है। गाइज एक बात और मैं यहाँ पर आपसे बताना चाहता हूँ कि मेरा एक दूसरा चैनल है वे टू लाइफ नाम से, जहाँ पर मैं ब्लॉगिंग की वीडियो बनाऊंगा और बहुत सारी चीज़ों को एक्सप्लोर भी किया करूँगा। तो गाइज अगर आप मेरे उस चैनल से भी जुड़ना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे उस चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट tutorial में, तब तक के लिए take care and bye bye.